हेलो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार शिक्षा 24/7 में। तो दोस्तों देखिएगा, आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं बिहार जीके से। देखिएगा बिहार की प्रमुख नदियां। क्या? बिहार की प्रमुख नदियां। तो आप बीपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है एग्जाम की दृष्टि से। bpsc, आप bpsc के अंदर किसी भी की परीक्षा की तैयारी, जैसे शिक्षक भर्ती की one two five, nine to ten, eleven to twelve. तो दोस्तों ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और नदियों से जितने भी प्रश्न बनते हैं बिहार में, जो नदियां से प्रश्न बनता है, सारे आज हम कवर करें हैं इस वीडियो, इस क्लास में। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, एक भी प्रश्न इससे बाहर नहीं जाएगा, सारे प्रश्न इसमें कवर करे गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिएगा बिहार की प्रमुख नदियाँ। अब बताइएगा, देखिएगा प्रश्न, नेपाल से निकलकर बिहार में बहने वाली प्रमुख नदियां कौन-कौन सी हैं? तो बताइएगा दोस्तों, देखिएगा जो नेपाल से होकर बिहार में बहने वाली प्रमुख नदियां कौन-कौन सी हैं? बागमती है, कौन-कौन सी है? बागमती, बागमती, कमला, सरयू। दोस्तों ये घाघरा नदी को अयोध्या में सरयू नदी कहते हैं। कोसी, गंडक, बूढ़ी गंडक, महा, महानंदा। तो दोस्तों जो नेपाल से होकर बिहार में बहने वाली नदियां हैं बागमती, कमला, सरयू, घाघरा, कोसी, गंडक, बूढ़ी गंडक तथा महानदी। अगला प्रश्न देखिएगा, मध्य प्रदेश से निकलकर बिहार में बहने वाली प्रमुख नदियां। क्या? मध्य प्रदेश से निकलकर बिहार में बहने वाली नदियां कौन-कौन सी हैं बताइएगा। सोन, पुनपुन, कर्मनाशा। ठीक है, कौन-कौन सी हैं? कर्मनाशा है, पुनपुन है, फिर तुम्हारा, ठीक है। अगला देखिएगा, बिहार की सबसे लंबी तथा सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अब बताइएगा दोस्तों, बिहार की सबसे लंबी नदी जो बिहार में होके निकलती है, तो सबसे लंबी नदी तो दोस्तों गंगा है, यहाँ से निकलती है उत्तर प्रदेश से, कहाँ से? बक्सर से, और सीधा निकल के पूरे बिहार को दो भागों में बांट देती है। ठीक है, बीचों बीच, तो सबसे बड़ी गंगा नदी। अगला प्रश्न देखिएगा, गंगा नदी कहाँ से निकलती है और कहाँ गिरती है? अब बताइएगा गंगा नदी कहाँ से निकलती है? गंगा नदी उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले के गंगोत्री नामक, गंगोत्री नामक हिमानी से निकलती है और कहाँ से? बक्सर से, यानी बिहार में प्रवेश कहाँ से कर सकती है? बक्सर से। बताया था ना मैंने, बक्सर, यहाँ से ऐसे करके जाती है बक्सर, तो उत्तर प्रदेश की सीमा से लगा हुआ है बक्सर। निकट बिहार में प्रवेश करती है, तो बिहार के मैदान को दो भागों में, ठीक है, बिहार को दो भागों में बांटती है।
और पश्चिम बंगाल में प्रवेश कर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। यानी कि उत्तर प्रदेश से सटी हुई बक्सर से बिहार में प्रवेश करती है और ये पश्चिम बंगाल में, यहाँ पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल में प्रवेश करते हुए कहाँ गिर जाती है? बंगाल की खाड़ी में। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा। नेपाल से निकलकर बिहार में बहने वाली नदियों में सबसे लंबी नदी, नेपाल से निकलकर बिहार में बहने वाली नदियों में से सबसे लंबी नदी, वो दोस्तों पहले थी बिहार में होकर बीचों बीच गंगा नदी। ये प्रश्न में अंतर देखना, ये नेपाल से निकल रही है, नेपाल से ऊपर से कौन सी नदी सबसे लंबी नदी है? तो ये दोस्तों कोसी नदी है, ठीक है। कौन सी है? कोसी नदी। अगला प्रश्न देखिएगा, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो दोस्तों ये है कोसी नदी, क्योंकि ये कोसी नदी दोस्तों अपना मार्ग बदल लेती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, सोन नदी कहाँ से निकलती है तथा किस नदी में आकर मिलती है? अब बताइएगा, सोन नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक, यानी कि सोन नदी दोस्तों इधर से निकलती है दक्षिण से, मध्य प्रदेश से निकलकर अमरकंटक स्थल से निकलती है तथा पटना में गंगा मिल जाती है, यानी पटना में जाकर के यहाँ बिहार में जाके मिल जाती है, ठीक है। कौन सी सोन नदी कहाँ से निकलती है तथा किस नदी में मिलती है? मध्य प्रदेश के अमरकंटक स्थान से निकलती है तथा पटना के निकट गंगा में मिल जाती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, पुनपुन नदी कहाँ से निकलती है तथा किस नदी में आकर मिल जाती है? तो दोस्तों यह मध्य प्रदेश के पठारी भाग से निकलती है, वही पुनपुन। यहाँ सोन है, ये कर्मसान कर्मनासा, ये तुम्हारा सोन नदी, ये पुनपुन, ठीक है, ऐसे निकलती है। तो ये मध्य प्रदेश के पठारी भाग से निकलती है तथा पटना में जाकर फतुआ में मिल जाती है। तो ये पटना में जाकर फतुआ में मिल जाती है, ठीक है, समझ आई। ये कर्मनासा हो गई, ये सोन हो गई, ये पुनपुन, तो ये जाके मिल जाती है पटना में, फतुआ में जाके। अगला प्रश्न देखिएगा, कर्मनासा नदी कहाँ से निकलती है तथा किस नदी में आकर मिल जाती है? अब बताइएगा कर्मनासा कहाँ है? कर्मनासा ऐसे निकलती है, सोन, पुनपुन, ठीक है। तो यह विंध्याचल से निकलती है तथा चौसा बक्सर में जाके निकट में गंगा में मिल जाती है। तो ये बक्सर, ये उत्तर प्रदेश की सीमा से लगता है बक्सर, तो बक्सर से निकल के गंगा में मिलती है, ठीक है। कहाँ पर? गंगा में मिल जाती है। सारी गंगा ऐसे करके गई है तो सारी नदियाँ गंगा ही में मिलती हैं। ये कर्मनासा यहाँ गंगा में मिल गई, बक्सर से निकलती है, उत्तर प्रदेश की जो सीमा से लगा हुआ है। ये तुम्हारा सोन नदी है, ऐसी पुनपुन ये सारी नदी गंगा में मिलती है। चलिएगा, हुआ क्लियर। अगला प्रश्न देखिएगा, गंगा की सहायक नदियों में उत्तर की ओर कौन सी नदी सबसे लंबी है? अब गंगा की सहायक नदी, यानी कि गंगा की जो गंगा ऐसे करके निकली है तो गंगा की सहायक नदी उत्तर से, तो कौन सी है सबसे लंबी नदी? कोसी। तो दोस्तों यहाँ कोसी है, ठीक है, ऐसे यहाँ से ये सारी नदियाँ गई हैं, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी, घाघरा, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी कोसी नदी है। अगला प्रश्न देखिएगा, उत्तरी बिहार के मैदान की सबसे पूर्वी नदी कौन सी है? अब बताइएगा, ये पूरा पश्चिम देख लेना, ये पूरा, ये पश्चिम, अब उत्तरी ऊपर से, ठीक है, नेपाल से जो आए तो उत-, उत्तरी बिहार के मैदान की सबसे पूर्वी नदी कौन सी है? तो ये दोस्तों महानदी है। यहाँ पे कोसी, कोसी के बाद महानदी, ठीक है, यहाँ से ऐसे चलती हैं ये, ये सबसे पूर्वी नदी महानंदा, कौन सी है? महानंदा। उत्तरी बिहार के मैदान के सबसे पूर्वी नदी है महानंदा, यहाँ पर पूरा पश्चिम, तो ये पूर्वी नदी पूछ रहा है, सबसे लास्ट में महानंदा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, फाल्गुनी नदी किस मुख्य धारा कहलाती है? फाल्गुनी नदी की मुख्य धारा क्या कहलाती है? निरंजना। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। फल्गु नदी की मुख्य धारा क्या कहलाती है? निरंजना। अगला प्रश्न देखिएगा, कौन सी नदी उत्तर प्रदेश तथा बिहार के बीच सीमा से निकलती है या बीच सीमा का काम करती है? सीमा का काम करती है, बताया था अभी मैंने। गंगा ऐसे करके जा रही है, यहाँ उत्तर प्रदेश की सीमा है ये इधर, तो यहाँ बक्सर है, ये बक्सर है, ठीक है। तो ये कर्मनाशा नदी निकलती है, कौन सी? ये कर्मनाशा नदी है, ये सोन है, ये पुनपुन है, ठीक है। तो ये कहाँ से निकल रही है? कर्मनाशा से होकर उत्तर प्रदेश। आया समझ में? कौन सी नदी उत्तर प्रदेश तथा बिहार की बीच सीमा से निकलती है? कर्मनाशा नदी। कौन सी है? कर्मनाशा। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, एशिया का सबसे बड़ा सड़क पुल किस नदी पर और कहाँ पर है? बताइएगा, एशिया का सबसे बड़ा सड़क पुल किस नदी पर है? गंगा नदी। यह गंगा नदी पटना में है, महात्मा गांधी सेतु। कौन सा है? गंग महात्मा गांधी सेतु या गंगा नदी पर स्थित है, यानी पटना में, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, राजेंद्र सेतु किस नदी पर और कहाँ पर है? ये गंगा नदी पर मोकामा के निकट। कहाँ पर है? गंगा नदी पर मोकामा के निकट, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, भारत का सबसे बड़ा रेल पुल किस नदी पर और कहाँ है? बताइएगा। भारत का सबसे बड़ा रेल पुल किस नदी पर और कहाँ पर है? यह है सोन नदी पर, बिहार के डेहरी ऑन सोन में जवाहर पुल है। कौन सा पुल है? जवाहर पुल सोन नदी पर, ठीक है। सोन नदी कहाँ पे थी? ये आपकी कर्मनाशा थी, ये सोन नदी थी, गंगा में जाके ऐसे मिल रही है। तो ये कहाँ पर है? सोन नदी पर है, बिहार के डेहरी ऑन सोन में जवाहर पुल। कौन सा पुल है? सबसे बड़ा रेल पुल जवाहर पुल किस नदी पर है? सोन नदी पर, ठीक है। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, बिहार की सर्वाधिक तीव्र जलधारा वाली नदी कौन सी है? यह है बूढ़ी गंडक। कौन सी है? नेपाल से उत्तर से आ रही है, कौन सी है? बूढ़ी गंगा। बिहार की सर्वाधिक तीव्र धारा वाली नदी है बूढ़ी गंडक, ठीक है। ऐसे करके यहाँ से आ रही है गंडक, बूढ़ी गंडक, ठीक है। अब बिहार में बहने वाली गंगा नदी की सबसे, बिहार में बहने वाली गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी, अब सबसे सहायक नदी है सोन नदी। ये कहाँ से निकलती है? ये कर्मनाशा सोन नदी। तो ये सोन नदी है, ये पुनपुन नदी है, ये नीचे से जाती है दक्षिण से, ठीक है। तो ये नदी है सोन नदी, गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है सोन नदी। अगला प्रश्न देखिएगा, ने, नेपाल में नारायणी के नाम से किस नदी को जाना जाता है? बताइएगा किस नदी को जाता है? गंडक नदी, गंडक नदी, ठीक है। अगला प्रश्न, मुजफ्फरपुर किस नदी के किनारे बसा है? अब बताइए मुजफ्फरपुर कहाँ पर है? गंडक नदी के किनारे। अगला प्रश्न, बिहार की कौन सी नदी मार्ग बदलने के लिए कुख्यात है? यानी कि कोसी नदी, ठीक है, कोसी नदी बताया था ना आपको। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मार्ग बदलने वाली नदी कौन सी है? कोसी नदी। बिहार का शोक कोसी नदी, ठीक है। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, नेपाल से निकलकर बिहार में बहने वाली नदियां उत्तर बिहार में साल भर पानी, साल भर पानी क्यों रहता है? बताइए। नेपाल से जो निकलती हैं बिहार में नदियां जो बहती हैं उत्तर बिहार में, सालों भर पानी क्यों रहता है? बताइए। उत्तरी बिहार गंगा नदी सहित की नदियों का निर्माण हिमालय के बर्फ पिघलने से जल से हुआ है और बर्फ साल भर पिघलता रहता है, जिसके कारण यह उत्तर बिहार की नदियों में साल भर पानी रहता है। यानी कि जो उत्तर की जो नदियां हैं बिहार में बहती हैं वो किससे बनती हैं? हिमालय की जो बर्फ़ है ना, हिमालय की बर्फ़ पिघलती रहती है। अब ये साल भर पिघलेगी, यानी कि हर समय पिघलती रहती है, तो इसके कारण नदियों में कभी भी पानी ख़त्म नहीं होता, ये सालों भर पानी में भरी रहती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, बिहार की प्रमुख नदियों के उद्गम स्थल तथा संगम मुहाना। अब आपको बताना है बिहार की प्रमुख नदियाँ, उद्गम स्थल तथा मुहाना, और ये कहाँ है। देखिए बिहार की प्रमुख नदियाँ, ये हम आप एक बताते हैं आपको एक एक करके। नदी है, ये नदियाँ हैं, उद्गम स्थल हैं, ये संगम और मुहाना, ठीक है। कहाँ पर मिलती हैं, कहाँ गिरती हैं, उद्गम स्थल कहाँ से है। गंगा नदी, अब देखिए नंबर एक गंगा नदी। गंगा नदी का उद्गम स्थल है गंगोत्री नामक हिमानी, उत्तराखंड। तो ये कहाँ से निकलती है, कहाँ से उद्गम स्थल है इसका? गंगोत्री नामक हिमानी उत्तराखंड से, और ये मिलती है बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। अब देखिए सोन नदी, सोन नदी कहाँ से निकलती है? अमरकंटक की पहाड़ी मध्य प्रदेश से, ठीक है। बताया था ना नीचे से, दक्षिण से मध्य प्रदेश सोन नदी गंगा में जाके मिलती है अमरकंटक की पहाड़ी से, और कहाँ पर जाके मिलती है? पटना में, बताया था ना पटना में जाके मिलती है।
कहाँ मिलती है? पटना में जाके। सोन नदी पटना में जाके मिलती है। गंगा नदी बंगाल की खाड़ी में बताया था, पश्चिम, पश्चिम बंगाल में जाके बंगाल की खाड़ी में, जैसे बिहार से ये गंगा नदी निकलती है कर्मनाशा कर्म जो बक्सर से, और ये जाके सीधा मिलती है पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल की सीमा है, यहाँ पर पड़ता है तुम्हारा कटिहार, पूर्णिया और एक किशनगंज, यहाँ से होके निकलती है, ठीक है। आया होगा समझ में। चलिएगा अगला प्रश्न, गंडक। गंडक का उद्गम स्थल कहाँ पे है बताइएगा। गंगा न, गंडक नदी का जो उद्गम स्थल है मान गमोट नेपाल, ये नेपाल से निकलती है और सोनपुर के निकट गंगा में मिल जाती है। कहाँ पर? सोनपुर के निकट। अच्छा, बूढ़ी गंडक सोमेश्वर की पहाड़ी से और मुंगेर के निकट, तो मुंगेर कहाँ पर है? यहाँ पे, यहाँ मुंगेर है, ठीक है। अब सरयू नदी, सरयू नदी को बोलते हैं अयोध्या में घाघरा नदी, इसका ये उपनाम, ठीक है। और ये नापार नेपाल से निकलती है और छपरा के निकट गंगा में मिल जाती है। चलिएगा अगला प्रश्न आगे देखिएगा, कमला। अच्छा, कमला नदी का उद्गम स्थल है महाभारत श्रेणी और कोसी नदी में जाकर मिल जाती है। जैसे कोसी ऐसे करके आती है, कोसी नेपाल से ऐसे करके आती है, अब यहीं पे आके ये कमला नदी इसकी सहायक नदी है, ऐसे करके यहाँ पे आके मिल जाती है, ठीक है। तो कमला नदी का उद्गम स्थल है महाभारत श्रेणी और कोसी नदी में आकर मिल जाती है। अगला देखिएगा आगे, बागमती। बागमती नदी का उद्गम स्थल है महाभारत श्रेणी और ये भी कोसी नदी में जाके मिल जाती है। महानंदा, ये दोस्तों महानंदा है, भारत महाभारत श्रेणी, महाभारत श्रेणी कटिहार के निकट गंगा में मिल जाती है। अब देखो फिर देखिएगा, ऐसे गंगा निकल के जाती है, यहाँ ये उत्तर प्रदेश की सीमा है, ये पश्चिम बंगाल की है, ठीक है। तो यहाँ से निकलती है ये बक्सर से होके उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है और यहाँ पर है कटिहार, ये पूर्णिया है और ये किशनगंज है। तो कहाँ से होके निकल रही है ये बताइएगा? कोसी, जो महानंदा है, ऐसे यहाँ करके महानंदा आ रही है, महाभारत श्रेणी है और ये कटिहार के निकट, यहाँ से कटिहार के निकट से निकल जाती है, ठीक है। चलिएगा अगला देखिएगा, कोसी। कोसी का उद्गम स्थल है सप्त कौशिक नेपाल, नेपाल से आ रही है कोसी ऊपर से, और मिलती कहाँ पर जाके है ये बताइएगा? कोसी नदी खगड़िया जिले के गंगा में, ठीक है, ये गंगा में यहाँ जाके खगड़िया जिले के। फल्गु नदी उत्तरी छोटा नागपुर पठार, ये उद्गम स्थल है फाल्गु नदी का और गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। पुनपुन, अच्छा पुनपुन बताइएगा, पुनपुन मैं कई बार बता चुका हूँ, बता चुका हूँ, ये कर्मनाशा है, ये तुम्हारा सोन नदी है, ये पुनपुन नदी है, ये सारी मिलती हैं जाके गंगा में। तो पुनपुन नदी का उद्गम स्थल है मध्य प्रदेश पठारी बाग, तो ये मध्य प्रदेश से जाती हैं और ये फतुआ के निकट, यहाँ जाके फतुआ के निकट गंगा में मिल जाती है, ठीक है।
तो दोस्तों धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि सारी नदियाँ आपको समझ आई होंगी, ठीक है। तो आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और दोस्तों के साथ शेयर करना। दोस्तों ऐसे ही हम इम्पोर्टेंट टॉपिक लाते रहेंगे आपके लिए। धन्यवाद।